Hello friends, welcome to the study portal. Study portal में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा फ्रेंड राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि national development council. कंप्लीट में हम डिटेल में इस टॉपिक को यहाँ पे करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ये माना जाता है आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी। जो भी आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं लगभग सभी में आपको इससे कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आपको एग्जाम में मिलेगा, तो बड़े ध्यान से आप इस टॉपिक को देखिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, जो भी स्टूडेंट किसी भी टीचिंग लाइन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें अपना नेम, सिटी और एग्जाम लिखकर eight double four seven four one zero one zero eight पर व्हाट्सअप कर दीजिए। इसके थ्रू आपको जो, जो भी हमारी डे टू डेट्स की इंफॉर्मेशन होती है, जो भी अपडेट्स रहेंगी अपकमिंग वैकेंसी से रिलेटेड है या फिर हमारे न्यू बैच स्टार्ट होने से रिलेटेड है, या फिर जो हम वीडियोस यूट्यूब पे बनाते हैं, कोई टेस्ट करते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर सोल्व कराते हैं, सभी वीडियोस के जो लिंक रहेंगे वो आपको free of cost WhatsApp broadcast group के थ्रू आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट घर बैठकर अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, यदि आपको स्टडी मटेरियल की नीड है, आप चाहते हैं कि आपको ऐसा मटेरियल मिल जाए कि उससे बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना पड़े, कंप्लीट सिलेबस उसमें कवर किया गया हो, तो ऐसे ही हमारे हार्ड कॉपी नोट्स जो है इस तरह की बुकलेट के साथ कंप्लीट है और ये आपके लिए रेडी है। ऑल ओवर इंडिया में कुरियर सर्विस अवेलेबल है। यदि आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमें eight double four seven four one zero one zero eight पर व्हाट्सएप या कॉल के थ्रू अपने ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा जिनको क्लासेस चाहिए, जो फ्रेंड चाहते हैं क्लास ज्वाइन करना, Study Portal एकेडमी ऐप है, ऐप को आप डाउनलोड कीजिए। जैसे ही आप ऐप डाउनलोड करेंगे, एंड्रॉइड यूजर्स के लिए ये लिंक रहेगा, आईओएस के लिए ये लिंक रहेगा। जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो ऐप पर आपको दोनों ही ऑप्शन अवेलेबल होंगे, चाहे लाइव क्लासेस लो या फिर आप रिकॉर्डेड बैच लो, जैसा आपके लिए पॉसिबल हो। अब हम बात करते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि national development council. कब इसका गठन किया गया? सबसे पहले इसके जो गठन किया वो 6 अगस्त 1952 यानी कि 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया मंत्रिमंडल सचिवालय के प्रस्ताव के द्वारा। इसका जो गठन है वो प्रथम पंचवर्षीय योजना के सिफारिश के आधार पर, अगर ये पूछा जाता है कि किसकी सिफारिश के आधार पर राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया, तो आपका आंसर में रहेगा पहली पंचवर्षीय योजना यानी कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लानिंग, जो कि 1951 टू 56 तक रहा। पहली पंचवर्षीय योजना के अकॉर्डिंग इनका गठन किया गया। यह एक गैर संवैधानिक संस्था है। कैसी संस्था है? नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। यह एक गैर संवैधानिक संस्था है क्योंकि संविधान में पहले से इसका कहीं भी जिक्र या वर्णन नहीं है। इसको बाद में जब जरूरत महसूस करी है तो एक उद्देश्य प्रस्ताव को पास करके इसका गठन किया गया है, ना कि कहीं संविधान में मेंशन किया गया है, इसलिए ये एक गैर संवैधानिक संस्था है।
राष्ट्रीय विकास परिषद की जो प्रथम बैठक थी, वो उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में 8 और 9 नवंबर उन्नीस सौ बावन को हुई। यानी कि जवाहरलाल नेहरू जिस समय प्रधानमंत्री थे, उनके कार्यकाल के दौरान 8 और 9 नवंबर दो दिन तक ये उन्नीस सौ बावन में इसकी पहली बैठक की गई राष्ट्रीय विकास परिषद की। तो यहाँ से आपके फ्रेंड क्वेश्चन बन रहे हैं। कब गठन हुआ? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। किसकी सिफारिश पर हुआ? प्रथम पंचवर्षीय योजना की सिफारिश पे हुआ। किस टाइप की ये बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि गैर संवैधानिक संस्था है। पहली जो इसकी बैठक हुई कब से कब तक हुई? 8 नवंबर 9 नवंबर उन्नीस सौ बावन से, 8 और 9 को उन्नीस सौ बावन में। उस समय प्रधानमंत्री कौन थे या किस प्रधानमंत्री के नेतृत्व में इनकी बैठक हुई? तो आपका आंसर रहेगा प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। क्या इसका पर्पस था, इसके गठन के क्या हमारे उद्देश्य रहे थे? NDC जो है, राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय विकास परिषद है, वो एक सलाहकारी निकाय यानी कि एक सलाह का काम करता है, सलाहकारी निकाय होता है। इसके उद्देश्य क्या होते हैं? योजना के पक्ष में देश के प्रयास और संसाधनों को मजबूत बनाना, यानी कि जो हम अपने देश के कार्यों के लिए जो भी हम जो भी हम काम करते हैं, जो भी हम कुछ भी उनके लिए कोई प्रशासन बनाते हैं या कोई नियम बना रहे हैं या कोई संस्था बना रहे हैं, तो उनमें जो भी हम सलाह की जरूरत है उन सलाह और संसाधनों को यह मजबूत करने का काम करती है कि हमारे देश के लिए ये चीज अच्छी रहेगी, इस टाइप के हमें ये वाले इसमें नियम इसको लेकर आने हैं। तो उन सभी जो अच्छे प्रयास होते हैं, जो अच्छे संसाधन हमें जुटाने हैं, मजबूत संसाधन हमें बनाने हैं, उन सभी के लिए ये हमें अच्छे सलाह का काम करती है, उनके पक्ष में सलाह देके देश के प्रयास और संसाधनों को मजबूत बनाती है। सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों, आम आर्थिक नीतियों को बढ़ावा देती है, यानी आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए कुछ ऐसी नीतियां बनाना और उन नीतियों को बढ़ावा देना। देश के सभी भागों का संतुलित और तेजी से विकास को सुनिश्चित करना, यानी कि NDC का कार्य है, उसका उद्देश्य है कि वो ये देखे कि देश के सभी भागों का संतुलित और तेजी से विकास हो, ऐसा उसका सुनिश्चित करना उसका उद्देश्य है। इसके अलावा NDC सभी राज्यों के लिए उनकी समस्या और विकास से संबंधित जो भी मुद्दे होते हैं उनके लिए चर्चा करने का एक मंच प्रदान उनको करता है कि इस मंच पे आके अपने अपने मुद्दे उठाए और इस बारे में डिस्कशन करें, और इस प्रकार से ये विकास की योजनाओं को क्रियान्वयन करने में राज्यों के सहयोग और सुरक्षा उनको प्रदान करती है। जो योजनाएं बनाई जाती है उनको लागू करें और राज्य के सहयोग से उनको सुरक्षित रखा जाए। ये है NDC के उद्देश्य। इसके बाद हम बात करते हैं फंक्शंस एंड पावर्स, क्या-क्या कार्य और शक्तियां होती है। सबसे पहले पंचवर्षीय योजनाओं की नीति पर विचार करना। सबसे पहला कार्य क्या होता है? जो फाइव ईयर प्लानिंग होते हैं उनकी योजना, उनकी जो नीतियां होती है उनके ऊपर विचार करना। समय समय पर राष्ट्रीय योजनाओं की समीक्षा करना, मतलब टाइम टू टाइम जो भी नेशनल प्लानिंग्स होते हैं, जो भी नेशनल लेवल पे जो भी प्लान्स होते हैं उन सभी की समीक्षा करना।
योजना कार्यक्रमों में आने वाली बाधाओं को दूर करना, जो हमारे कार्यक्रम में जो हम योजना प्लानिंग्स बनाते हैं उनमें जो भी रुकावटें आती हैं उन सभी को, बाधाओं को दूर करने का कार्य भी NDC का होता है। राज्यों के बीच में आने वाली समस्याओं को समाधान करना, यानी कि राज्यों के बीच में जो समस्याएं आती है उनका समाधान करना। राष्ट्रीय विकास परिषद को प्रभावित करने वाले सामाजिक आर्थिक समस्याओं पर विचार विमर्श करना, यानी कि जो सामाजिक और आर्थिक जो समस्याएं आती है जो हमारे राष्ट्र के विकास को प्रभावित करती है उनके ऊपर विचार विमर्श करना NDC का कार्य होता है। देश के विकास के लिए आर्थिक संसाधनों की व्यवस्था करना, यानी कि जो हमारा देश है उसको कैसे डेवलप किया जाए, उसके डेवलपमेंट के लिए क्या क्या स्टेप्स उठाए जाए, उन सभी के लिए जो संसाधन जुटाते, जो भी आर्थिक संसाधन होते हैं उनकी ये व्यवस्था करती है। कम विकसित भागों और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के विकास में ये सुझाव देती है, यानी कि जो या अंडर डेवलपमेंट है या फिर बिल्कुल पिछड़े हुए वर्ग होते हैं उन सभी के विकास के लिए ये सुझाव प्रदान करती है। प्रशासनिक सेवा और कार्य क्षमता को बढ़ावा देने का सुझाव देना, जो प्रशासनिक सेवाएं होती है, जो भी एडमिनिस्ट्रेट जो भी कार्य होते हैं वो सब और उनकी कार्य करने की जो क्षमता होती है उनको बढ़ाना, उनमें कुछ इंक्रीज करना और सुझाव देना कि कैसे इनको करा जाए या कैसे इनको बढ़ाया जाए। कौन-कौन इसके सदस्य होते हैं, मतलब NDC में कौन-कौन शामिल होते हैं? राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य सबसे पहले आते हैं पीएम चेयरमैन, यानी जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, जो पीएम होते हैं वो NDC के चेयरमैन होते हैं, यानी कि ये एक पदेन पद होता है, एक्स ऑफिशियो पोस्ट होती है, पीएम जिसके चेयरमैन होते हैं। जिस तरह नीति आयोग के चेयरमैन पीएम होते हैं उसी तरह NDC के भी चेयरमैन पीएम होते हैं। उसके बाद आते हैं कैबिनेट मंत्री, सभी कैबिनेट मंत्री इसके मेंबर होते हैं। सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, यानी कि सभी स्टेट के जो सीएम्स होते हैं वो सब इसके मेंबर होते हैं। सभी केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री और प्रशासक, यानी कि जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, जो हमारे यूटीज हैं, उनके भी मुख्यमंत्री और उनके अलावा जैसे कि हमारी टू यूटीज में ही है जो मुख्यमंत्री है, बाकी के फाइव में नहीं है, तो वहां पे जो उनके प्रशासन लेवल के जो गवर्नर, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो आईएएस, जो पदाधिकारी होते हैं, जो प्रशासक होते हैं वहां के यूटी के, वो इसके सदस्य होते हैं। योजना आयोग के सभी सदस्य, जो प्लानिंग कमीशन के सभी सदस्य होते हैं वो सभी इसके सदस्य होते हैं। उसके अलावा स्वतंत्र प्रभाव, यानी कि स्वतंत्र प्रभाव वाले मंत्रियों को भी इसकी बैठकों में बुलाया जाता है। तो ये सभी जो मिलके जितने हो गए, पीएम जो है इनका चेयरमैन है, इसके अलावा कैबिनेट के मंत्री, जो भी कैबिनेट के मंत्री हैं, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री जो हमारे 29 स्टेट्स हैं उनके सीएम्स या इनके मेंबर होते हैं, सभी यूटी के जो सीएम हो गए और जो प्रशासक हो गए वो इसके सदस्य होते हैं। योजना आयोग के सभी सदस्य इसके सदस्य होते हैं। स्वतंत्र प्रभाव वाले मंत्री, स्वतंत्र प्रभाव वाले जो मंत्री होते हैं वो भी इनकी बैठकों में बुलाए जाते हैं। तो ये हो गए इसकी गठन, जो जो इनकी प्रक्रिया, जो इनकी गठन संरचना में जो जो शामिल सदस्य है वो। पंचवर्षीय योजना को अंतिम रूप से मंजूरी भी यही संस्था देती है, यानी कि जो हमारा प्लानिंग कमीशन है उसको जो फाइनल मंजूरी होती है, जो फाइनल रूप देना होता है, वो हमारा NDC ही उसे प्रदान करता है। परिषद राजनीतिक रूप से शक्तिशाली है, इसकी सिफारिश परामर्शदात्री सुझाव नहीं है, यानी कि ये राजनीतिक लेवल पे पावरफुल है, शक्तिशाली है। जो ये सिफारिश करती है वो केवल परामर्शदात्री नहीं है कि जस्ट परामर्श के लिए और सलाह के लिए दिए गए नहीं, इसकी जो सिफारिश है वो परामर्शदात्री सुझाव नहीं है। व्यवहार में भी नीति निर्माण करने वाली संस्था बन चुकी है। के संस्थानम के राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की संज्ञा दी है। जो के स्थानम है उन्होंने राष्ट्रीय मतलब कि NDC को सुपर कैबिनेट की संज्ञा दी है। ये था हमारा NDC. आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। धन्यवाद।